देवास जिले के ग्रामडावरी में खाद की हो रही धोकधड़ी से किसान परिशान हैं। पचास किलोग्राम साफ तोर पर लिखा है। वहीं एक और किसान दिनिश का कहना है कि पचास किलोग्राम की बोरी पर महज 46 किलोग्राम खाद ही निकला है। उपर से आधेश भहुत है। आई समझने। हमेसे लोग के वे चुलवा के लेओ और पक्को बिल लेओ। बिल तो पक्को है। यह में जुटती जरुवत नहीं है। बिलकुल नहीं है। क्या बुरा भला हो और चाहे काई भी। और आज 30 रुप्रा को नुक्षान होयो कास्तकार को। कर दोनिया ने लिए। दोल ली। यहां तोल तो नहीं तोलता तो कुण पोचतो ह। और इतना साल कुण तोले। पाधा सरु से दूपड़ चल रही है। सब्सक्राइब कास्तकार को नुक्षान होरा ये। के जान लेली। कि अब लिए आपने बोरी सब्सक्राइब नाम से सुगनवाई के नाम से बील है और यह उसी सुसाइटी का खाद लिए बस कंपनी दूसरी है लेकिन इसमें भी चार किलो कम निकला सर क्या होगा इस बारे में यह इसाफ से चार किलो के साफ से तो लाख रुपय का नुक्साने किसानों का तो इसमें किसान को यह आत्माच्टा करना ही सुगाइक बात है आप मुछ को होगे सरी अब किसान चाहते हैं ऐसी कमपनियों पर कड़ी कारवाही की जाए आखिर इस लूट मार की जिम्मेदारी कौन लेगा इस बात पर सभी नजर फेरते दिखाई देते हैं ऐसी ही पैनी खबरों पर हम रखते हैं नजर इसलिए देखते रहें अकबार जगत फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक कीजिए इंतजार